Hello everyone, welcome back to WsCube Cyber Security. This is Ankur Joshi signing in. अब हम बात करेंगे उन टूल्स के बारे में जो हर एक के सिस्टम में होने जरूरी है। तो आपकी सिक्योरिटी अगर आपको अपने हाथों में रखनी है एंड उन्हें एनहेंस करना है तो क्या चीजें हैं जो आपको अपने सिस्टम में रखनी होगी। सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, एक अच्छा एंटीवायरस। अगर आप एक अच्छा एंटीवायरस नहीं रखते हैं तो आपके सिस्टम को प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर मैं आपको टोटल एवी जो एंटीवायरस है या जो बिट डिफेंडर एंटीवायरस है वो रिकमेंड करूंगा। फ्री वर्जन भी रख सकते हैं आप, इसका पेड वर्जन भी परचेज कर सकते हैं, but never go for crack. आप क्रैक एंटीवायरसेस डाउनलोड कभी मत करना, उससे आप ही को प्रॉब्लम होगी। तो ये चीजें ध्यान रखना। तो ये कुछ एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है जो आप सेटअप कर सकते हो। सेकंड है एक वीपीएन। अगर आप चाहें तो नॉर्ड वीपीएन या प्रोटोन वीपीएन, कई सारे वीपीएन सॉफ्टवेयर हैं वो ऐड कर सकते हैं अपने सिस्टम में, ताकि एक extra layer of security add हो जाए। अब अगर आप ज्यादा ही एनोनिमिटी या प्राइवेसी फोकस्ड हैं तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप टॉर ब्राउजर इंस्टॉल कर लीजिए, ताकि टॉर नेटवर्क से आप अपना डेटा एक्सेस करेंगे, बट ये कंपेरेटिवली स्लो हो जाएगा। तो जनरल यूज के लिए VPN are better option. So ये टूल्स आपके सिस्टम में होने ही चाहिए। कुछ एक्सटेंशंस आप ऐड कर लीजिए अपने ब्राउजर में। पहला स्क्वायर एक्स, काफी अच्छा एक्सटेंशन है। Temporary mail, temporary disposable file viewer and temporary disposable browser provide करता है। तो ये फीचर्स आपकी सिक्योरिटी को बहुत एनहेंस कर देंगे। एक और एक्सटेंशन है जो आपके सिस्टम में होना ही चाहिए, जो कि है यू ब्लॉक ओरिजिन। ये आपके फालतू के एड्स को ब्लॉक करेगा, सिस्टम की सिक्योरिटी को बढ़ाएगा एंड एड्स अगर नहीं आ रहे हैं, ट्रैकर्स एडेड नहीं है, तो आपकी प्राइवेसी भी मेंटेन रहेगी। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं डब्ल्यू एस सी एच बैच। अब इस बैच में ऐसा क्या खास है? देखिए W S C H batch में आपको 20 प्लस प्रीमियम मॉड्यूल्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ ही साथ कई सारे अमेजिंग टूल्स आपको मिलेंगे, क्विजेस, असाइनमेंट्स एंड टेस्ट। ये आपको अपस्किल करेंगे, आपको चीट शीट्स प्रोवाइड होगी एंड नोट्स प्रोवाइड होंगे ताकि आप अपनी नॉलेज को और ज्यादा रिफाइन कर सकें। Proper theoretical and practical concepts पे काम किया जाएगा, यानी आप थ्योरी भी सीखेंगे और साथ ही साथ प्रैक्टिकल्स पे ज्यादा फोकस करेंगे। प्रैक्टिकल लैब सेटअप करी जाएगी, उनके असाइनमेंट्स होंगे एंड मैनी मोर। अब ज्यादा डिटेल के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। अब आपके फायरवॉल्स भी इनेबल होने बहुत जरूरी है। अगर आप विंडोज यूजर है तो आपको पता है विंडोज के अंदर विंडोज डिफेंडर फायरवॉल एक ऑप्शन रहता है। अब वो नो डाउट बहुत अच्छे से वर्क करता है, लेकिन क्यों ना एक ऐसा सॉफ्टवेयर हो जो उसे प्रॉपरली मैनेज करे, आपकी गलतियों से उसे सिखाए। उसी के लिए कंप्लीटली फ्री फायरवॉल जनरेटिंग या फायरवॉल इनेबलिंग सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है टाइनी वॉल। ये आप यूज कर सकते हैं, जिससे आपको टाइनी वॉल के बारे में काफी चीजें पता चलेगी। सिंपली उसे इंस्टॉल करना है एंड ऑन कर लेना है और कुछ नहीं, बाकी सारी चीजें वो करता रहेगा, जो कि काफी अमेजिंग बात है। And the most amazing thing is that it's completely free.
सो हमें कोई भी चार्ज देने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर आती है बात थोड़ी और लेवल की सिक्योरिटी की। अगर आप वेराक्रिप्ट, एक ऐसा टूल है जो कि इंक्रिप्शन प्रोवाइड करता है, वेराक्रिप्ट इंस्टॉल करते हैं तो आपके डेटा इंक्रिप्टेड रख सकेंगे। बिट लॉकर आपके सिस्टम को इंक्रिप्ट कर सकता है, पूरे सिस्टम को। आप बिट लॉकर यूज करते हैं विंडोज में तो आपके पूरा सिस्टम इंक्रिप्टेड रहेगा, बट पर्टिकुलर कुछ फाइल्स को इंक्रिप्ट करना है तो VeraCrypt, V E R A C R Y P T, ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आपको अच्छे से इंक्रिप्शन प्रोवाइड करेगा हर फाइल पे जो भी आप चाहते हैं। अब बारी आती है ऑनलाइन सिक्योरिटी में एक और मेजर पॉइंटर की, जो कि है सर्च इंजन। मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि आप सभी डकडकगो यूज करें, क्योंकि वो बहुत प्राइवेसी ओरिएंटेड सर्च इंजन है। हम जनरली सर्चेस के लिए गूगल प्रेफर करते हैं, बट वो हमें ट्रैक करता है। तो अगर आप ट्रैकर्स से बचना चाहते हैं तो आपको डकडकगो यूज करना चाहिए। And now last but not the least thing, आपको अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को अप टू डेट रखना है हर समय। सारे अपडेट, सारे पैचेस इंस्टॉल करने हैं, रेडी रखने हैं, ताकि आपकी ओवरऑल सिक्योरिटी मेंटेन रहे। इन सिंपल स्टेप्स और इन सिंपल टूल को यूज करके आप अपनी प्राइवेसी को बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हो। एंड ज्यादा कुछ यहाँ है भी नहीं, आपको सिंपली कुछ चीजें अडॉप्ट करनी है, बाकी कुछ भी नहीं है। तो ये चीजें अडॉप्ट करिए, चीजों को यूज करना चालू करिए, आप अपनी प्राइवेसी को और एनहांस देखेंगे। अब हम आगे वो चीजें भी देखेंगे जो हमारे लिए साइबर सिक्योरिटी में और नेसेसरी है, उनको समझेंगे ताकि अपन साइबर सिक्योरिटी को और एनहांस कर सकें। सो, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो को वाइंड अप करते हैं एंड वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि उनकी भी प्राइवेसी मेंटेन रहे, एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और amazing, informative and knowledgeable concepts के साथ। Till then, this is Ankur Joshi signing off.